हेलो एवरीवन, मेरे यूट्यूब चैनल Tadka Point पर आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं अंकुरित मूंग दाल और पालक के बहुत ही स्वादिष्ट पकोड़े, जिसके लिए मैंने डेढ़ कप मूंग दाल ली है जो हल्की हल्की अंकुरित हो चुकी है। इसे मैंने रात को ही भिगो दिया था। धनिया, जीरा, नमक, लहसुन और तीन हरी मिर्च को डालकर बारीक पीस लिया है। बहुत ही स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। इसी तरह से हम बाकी बची हुई दाल को भी पीस लेंगे। थोड़ा सा हम पूरी दाल को फेंट लें। हमें साबुत पालक लेनी है। पालक को मैंने अच्छे से साफ़ करके धो लिया है। दिखाए गए तरीके से पालक की पत्तियों को फैलाएँ और उस पर मूंग दाल की जितनी भी मोटी पतली परत आप इस पर लगा दें। एक के बाद एक करते हुए चार से पाँच, पाँच से छः पालक की पत्तियाँ आप इस पर लगा सकते हैं, जितना भी आप चाहें। उसके बाद पालक को रोल कर दें। खुलेगा नहीं, ये एक दूसरे से चिपक जाएँगे। इसी तरह से करते हुए हम सभी पालक के रोल तैयार कर लें। पंद्रह से बीस मिनट तक इन्हें रखे रहने दें और फिर इन्हें स्मॉल साइज़ में चाकू की सहायता से काट लें। चाकू दांतों वाला होना चाहिए, उससे आसानी से ये रोल कट जाएँगे। कढ़ाई में तेल गरम करें और एक एक करके छोड़ते हुए हम सभी को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। एक आध रोल अगर खुल भी जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे ही करते हुए हम सभी रोल को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। पालक के ऐसे पकौड़े आपने कभी नहीं खाए होंगे। होली आने वाली है, इन्हें ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही क्रिस्पी पकौड़े बनकर तैयार हुए हैं। पालक के पकौड़ों की ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। बहुत ही crispy pakode बनकर तैयार हुए हैं। गर्मा गर्म crispy pakode टोमेटो केचप के साथ सर्व करें। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक मेरे साथ यूं ही बने रहें।